Hello everyone, welcome to Pharma Study. आज हम बात करेंगे brand names of medicine part six के बारे में, ठीक है। तो पार्ट सिक्स में बेसिकली आज हम क्या कवर करने वाले हैं, आज हम कवर करेंगे ब्रांड नेम्स Asthalin नाम से जो आते हैं, ठीक है। तो Asthalin Cipla का ब्रांड नेम है, Cipla Company का ब्रांड नेम है, और Asthalin नाम से ही, ब्रांड नेम से ही क्लियर हो रहा है कि Asthalin जो प्रोडक्ट्स है that are used for the treatment of asthma and COPD, ठीक है। तो COPD आपका क्या हुआ, chronic obstructive pulmonary disease, chronic obstructive pulmonary disease. तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला ब्रांड नेम है Asthalin इनहेलर, ठीक है। तो आपने देखा होगा, आ, पुरानी मूवीज़ में भी देखा होगा कि आ, सांस लेने की प्रॉब्लम हो रही है और वो इनहेलर नहीं मिल रहा है, ठीक है, और उस वजह से जो पेशेंट है वो डाई हो जाता है, मर जाता है, ठीक है। तो बेसिकली Asthalin जो है आपका, Asthalin में आपका क्या होता है, सालब्यूटामॉल, ठीक है। तो आपने एक चीज़ याद रखनी है, Asthalin जहाँ नाम आ गया उसका मतलब है वहाँ पर क्या है आपका जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है या जेनरिक नेम क्या रहेगा आपका, सालब्यूटामॉल आपका इंग्रेडिएंट रहेगा, ठीक है। इनहेलर लगा दिया है, ठीक है, मींस जैसे जैसे आ, कोई ना कोई आपका डोसेज फॉर्म चेंज होता जाएगा तो वहाँ पर जो कंसंट्रेशन है, ठीक है, सालब्यूटामॉल की जो कंसंट्रेशन है वो चेंज होती जाएगी, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पर याद रखना है, Asthalin नाम आ गया means it contain salbutamol, inhaler आ गया means contain salbutamol in a concentration of hundred microgram, ठीक है। तो ये जो इनहेलर है आपका, ये आपका इमीडिएट एक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है and use for the acute और severe attack of asthma and COPD, ठीक है। उसकी प्रिवेंशन की ट्रीटमेंट के लिए आपका यूज़ होता है, ठीक है। It is use to prevent chronic या माइल्ड आपका जो अस्थमेटिक अटैक है और COPD का अटैक है उसकी ट्रीटमेंट के लिए। नेक्स्ट आपका ब्रांड नेम आ गया Asthalin रेस्प्यूल्स, ठीक है। तो अब रेस्प्यूल्स आपका क्या आ गया, ये आपका बे, बेसिकली किस फॉर्म में रहेगा, सॉल्यूशन फॉर्म में रहेगा, ठीक है। और एक छोटा सा इसका पैकिंग अरेंजमेंट रहता है जिसको हम लोग रेस्प्यूल बोलते हैं। ओनली वन डोसेज फॉर्म इसको इसमें अवेलेबल होती है, ठीक है। तो वन डोसेज फॉर्म जिस भी फार्मूलेशन में अवेलेबल होगी उसको हम लोग क्या बोलेंगे, draught, D R A U G H T, ठीक है। Draught means one single dose एक पर्टिकुलर पैकेज में अवेलेबल जो होगी, ठीक है। तो सालब्यूटामॉल जो है आपका आ, किस कंसंट्रेशन रेंज में होता है, it contains 2.5 point five M G and Respule आपका किस फॉर्म में दिया जाता है, आ, आपका दिया जाता है in the form of steam, ठीक है, स्टीम की फॉर्म में दिया जाता है, ठीक है। तो आ, ये बेसिकली आपको कैसे देना होगा, इसके लिए एक स्पेशल इंस्ट्रूमेंट आते हैं, जैसे कि आजकल जो आपके आ, जो न्यूज़ में चले हैं जिसको हम लोग बोलते हैं ऑक्सीजन कंसनट्रेटर में भी ये फैसिलिटी अवेलेबल होती है, ठीक है, ऑक्सीजन कंसनट्रेटर में। और आपके नेबुलाइज़र, ठीक है, एक मशीन जो होती है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, नेबुलाइज़र, ठीक है। तो अब ये जो Asthalin रेस्प्यूल है इसको देने के लिए आपको क्या चाहिए, एक मास्क चाहिए, ठीक है, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, आ, कौन सा मास्क होगा, नेबुलाइजेशन मास्क, नेबुलाइजेशन, ठीक है, मास्क होगा, ठीक है। तो वो मास्क आपका क्या क्या रहेगा, आपका वो मास्क आपका रहेगा, उस मास्क में सिंपल एक कनेक्टर होगा जो कि आपका मशीन के साथ रहे लगेगा, ठीक है। तो वो मशीन आपकी या तो ऑक्सीजन कंसनट्रेटर होगी जो कि स्टीम प्रोवाइड कराती है, ठीक है, और दूसरा आपका क्या रहेगा, सेकंड मशीन आपकी क्या रहेगी, नेबुलाइज़र रहेगी, ठीक है। तो नेबुलाइज़र में एक आउटलेट होगा, आउटलेट में आप इसको लगाओगे, आउटलेट के बीच में आपका क्या रहेगा, एक स्पेस रहेगा जहाँ पर आप सॉल्यूशन डालोगे और उस सॉल्यूशन के थोड़ा सा ऊपर क्या रहेगा, आपका मास्क रहेगा, ठीक है। तो जो ये मशीन है that is responsible for the production of steam, और वो जो स्टीम प्रोड्यूस होगी उसको डायरेक्टली जब पेशेंट इनहेल करेगा तो वो एक्यूट और सीवियर अटैक ऑफ Asthma और COPD की ट्रीटमेंट के लिए यूज़ होगा, ठीक है। तो रेस्प्यूल I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका जो प्रोडक्ट है, नेक्स्ट आपका क्या है, Asthalin टैबलेट, ठीक है। तो Asthalin वर्ड आ गया, means it contains salbutamol in the form of tablet, ठीक है। तो टैबलेट आपका किस कंसंट्रेशन रेंज में होगा, फोर एम जी टैबलेट आएगा, ठीक है। तो ये आपका नॉर्मल Asthma और COPD patient रेगुलर बेसिस पर इसको लेते हैं। नेक्स्ट आपका क्या आ गया, Asthalin ए एक्स सिरप, ठीक है। तो ये आजकल जो विंटर सीजन्स हैं उसमें चलता है, और Asthalin यहाँ पर नाम आ गया लेकिन यहाँ पर सालब्यूटामॉल नहीं है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तो इसमें आपका क्या है, ambroxol in a concentration of thirty M G per five M L, ठीक है। तो मतलब हर पाँच एम एल में कितना उसमें एम्ब्रोक्सल है, थर्टी एम जी है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। वन एम एल में कितना होगा, तो thirty divided by five, six M G, ठीक है। तो ऐसे करके आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। और सेकंड इसमें क्या होता है, लीवोसाल्ब्यूटामॉल होता है। Levosalbutamol in a concentration of one M G per five M L and second third one आपका इसका क्या होता है, ग्वेनेफेसिन, ठीक है, गोएफेनेसिन, ठीक है, गोएफेनेसिन। तो इसमें in a concentration of 50 M G per five M L, ठीक है। तो हर फाइव एम एल में इसमें कितना कितना होता है, ठीक है, ambroxol thirty M G, levosalbutamol one M G और गोइफेनेसिन आपका कितना होता है, फिफ्टी एम जी, ठीक है। और ये आपका कहाँ पर यूज़ होता है, it is used for the treatment of productive cough, ठीक है। तो कफ आपका दो तरह का रहता है, एक ड्राई कफ रहता है, ठीक है, जिसमें आपका स्प्यूटम प्रोड्यूस नहीं होता है, बलगम नहीं आती है, ठीक है। और दूसरा आपका क्या होता है, वेट कफ, ठीक है, वेट कफ और प्रोडक्टिव कफ, ठीक है। तो उसको स्प्रेस करने के लिए या उस जो प्रोडक्ट जो कफ है, जो आपका स्प्यूटम है, सॉरी, स्प्यूटम को बाहर निकालने के लिए हम क्या कौन सा यूज़ करेंगे, ये वाला सिरप यूज़ करेंगे, Asthalin ए एक्स सिरप, ठीक है। नेक्स्ट ब्रांड नेम की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपका ब्रांड नेम है Asthalin रोटा कैप्स, ठीक है। तो Asthalin रोटा कैप्स भी आपका आ, किस फॉर्म में रहता है, एक कैप्सूल की फॉर्म में रहेगा, ठीक है, कैप्सूल की फॉर्म में रहेगा। इसमें क्या होता है, salbutamol in a concentration of 200 M C G, M C G stand for micrograms, ठीक है। तो ये भी आपका एक्यूट और severe attack of asthma and C O P D के केस में दिया जाता है। और ऐसे पेशेंट्स जो कि ओल्ड एज के हैं और जिनको बहुत ज़्यादा Asthma की प्रॉब्लम रहती है वो रेगुलर बेसिस पर लेते हैं, ठीक है। तो रोटा कैप में भी एक आपका इंस्ट्रूमेंट रहता है, इंस्ट्रूमेंट क्या मतलब, एक आपका बेसिकली इस तरह से रहता है, ठीक है, और एक कैप रहती है ऐसे करके, ठीक है। तो कैप्सूल आप यहाँ इसको इंसर्ट करते हो, थोड़ा सा इसको रोटेट करोगे तो कैप्सूल टूट जाता है, पाउडर नीचे जाता है और पेशेंट को इसको इनहेल करना होता है, ठीक है, ज़ोर से इनहेल करना होता है ताकि लंग्स तक वो पाउडर जाए और इमीडिएट रिस्पॉन्स दे, ठीक है। तो वो आपको याद रखना है Asthalin रोटा कैप। नेक्स्ट आपका ब्रांड नेम है Asthalin रेस्पायरेटर सॉल्यूशन, ठीक है। Asthalin रेस्पायरेटर सॉल्यूशन, इसमें आपका क्या होता है, साल्ब्यूटामॉल फाइव एम जी, ठीक है। तो अब रेस्पायरेटर सॉल्यूशन की बात की तो ये एक तरह का रेस्प्यूल ही होता है जो कि अगेन कैसे यूज़ करेंगे, इस इसकी स्टीम लेंगे, ठीक है, steam as a steam use होगा और ये एक्यूट और chronic onset of asthmatic and COPD attack में यूज़ होता है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं अस्थलीन प्लस एक्सपेक्टोरेंट, ठीक है। तो अस्थलीन प्लस एक्सपेक्टोरेंट में आपका क्या रहता है, ambroxol in a concentration of 15 mg per 5 ml, levosalbutamol in a concentration of 0.5 mg per 5 ml and guaifenesin, ठीक है, in a concentration of 50 mg per 5 ml, ठीक है। तो अब हम प्रीवियस कफ एक्सपेक्टोरेंट से अगर हम इसको कंपेयर करें तो इसमें कंसंट्रेशन ऑफ एम्ब्रोक्सोल और लीवोसाल्ब्यूटामोल डिफरेंट है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको आपको याद रखना है अस्थलीन प्लस एक्सपेक्टोरेंट। और एक्सपेक्टोरेंट मींस, एक्सपेक्टोरेंट का मतलब ये होता है कि ये आपका प्रोडक्टिव कफ की ट्रीटमेंट के लिए यूज़ होगा, ठीक है। It is use as cough expectorant. Expectorant means जो आपका बलगम प्रोड्यूस हो रहा है उसको एक्सपेल करने में, बाहर निकालने में हेल्प करेगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका ब्रांड नेम आता है अस्थलीन डी एक्स सिरप, ठीक है। अस्थलीन डी एक्स सिरप में आपका क्या रहता है, ये डी एक्स, इसको अब आप याद रखना, इसको D X means dry cough, ठीक है। तो ड्राई कफ की ट्रीटमेंट में हम देंगे इसको, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल कफ हो रहा है किसी पेशेंट को लेकिन बलगम प्रोड्यूस नहीं हो रहा है, ठीक है, तो वो आपका क्या रहेगा, ड्राई कफ रहेगा, ठीक है। तो ड्राई कफ और वो कफ एलर्जिक सिम्टम्स की वजह से अगर रहेगा, ठीक है, तो हम लोग इसको दे सकते हैं, ठीक है। तो फिनाइलेफ्रिन, ठीक है, इसमें कितना कंसंट्रेशन में होता है, five M G, chlorpheniramine in a concentration of two M G and dextromethorphan hydrobromide in a concentration of fifteen M G, ठीक है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स आपके कहाँ पर यूज होंगे, use to treat dry cough, ठीक है। नेक्स्ट आपका ब्रांड नेम है अस्थलीन सिरप, ठीक है। तो अस्थलीन सिरप इसमें आपका क्या होता है, salbutamol in a concentration of two M G per five M L, ठीक है। तो अस्थलीन सिरप भी आपका in a it is use in a treatment of asthma and COPD, ठीक है। नेक्स्ट ब्रांड नेम है आपका थियो अस्थलीन सिरप, ठीक है। तो ये आपका न्यू थियो अस्थलीन सिरप, ठीक है। तो ये नया इंग्रेडिएंट इसमें इंट्रोड्यूस हुआ है, ठीक है। तो अस्थलीन मीन्स साल्ब्यूटामॉल या लीवोसाल्ब्यूटामॉल होगा। Theo means theophylline in a concentration of 50 M G, ठीक है। Levosalbutamol in a concentration of 0.5 M G. तो ये आपका स्पेसिफिकली कहाँ पर यूज होगा, use to treat asthma.
Thank you for watching. I hope मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, ठीक है। और आ, मैं अपने व्यूअर्स का thank you करना चाहता हूँ, वो बहुत ही अच्छे वैल्यूएबल कमेंट्स देते हैं, ठीक है, और मुझे मोटिवेट करते हैं और वीडियोस बनाने के लिए। और मैं कंटिन्यूअसली वीडियोस पर फोकस्ड हूँ और मैं बना रहा हूँ। मैं आपको बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट्स आगे लेकर के आऊँगा और स्लोली स्लोली अपने कंटेंट्स में कुछ इम्प्रूवमेंट करने की भी कोशिश कर रहा हूँ। तो आपसे यही आ, मेरा विनम्र निवेदन रहेगा कि आप मेरी वीडियोस को देखें, लाइक करें, शेयर करें, अपने कमेंट्स दें और आपके कमेंट्स मुझे मोटिवेट करते हैं फर्दर वीडियोस बनाने के लिए। और कोरोना अभी गया नहीं है, ये फेस्टिवल सीजन्स हैं, आपको सभी को आ, आ, बेसिक से चीज़ें हैं जो कि याद रखनी है, जो कि मैं बार बार अपनी हर वीडियोस में बोलता ही हूँ। आपको मास्क पहनना है, आपको हाथ सैनिटाइज़ करने हैं, हाथ धोने हैं, दो गज की दूरी बना के रखना है, सोशल डिस्टेंसिंग प्रॉपर मेंटेन करके रखनी है और फेस्टिवल्स को भी इंजॉय करना है। Thank you.